करनाल जिला प्रशासन और गोताखोरों द्वारा आवर्धन नहर में से एक और बच्ची का शव बरामद कर लिया गया है। आपको बता दें कि जिला प्रशासन और गोताखोर आवर्धन नहर से शव को खोजने के लिए निरंतर प्रयासरत थे। गौरतलब है कि एक पिता ने अपने 3 बच्चों को आवर्धन नहर में फेंक दिया था। बता दें कि आवर्धन नहर में करनाल के गांव रसूलपुर पुल के पास ये शव मिला है। अब एक बच्चे का शव मिलना रह गया है। अब तक 2 बच्चों का शव मिल चुका है। शव को कब्जे में लेकर मेडिकल कॉलेज के पोस्टमार्टम हाउस में रखवा दिया गया है। अब गोताखोरों की टीमें एक अन्य बच्चे की तलाश कर रही हैं। उम्मीद जग गई है कि तीसरे बच्चे का शव भी मिल जाएगा। इस संबंध में थाना कुंजपुरा प्रभारी मुनीश कुमार ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि रसूलपुर नहर पुल के समीप एक बच्ची का शव दिखाई दिया है, जिसकी सूचना के आधार पर मौके पर पुलिस पहुंची एवं गोताखोरों की मदद से बच्ची का शव निकाल लिया है, जिसको पोस्टमार्टम के लिए कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज के मॉर्चरी हाउस में रखवा दिया गया है। यहां हम आपको बता दें कि गत दिनों नदी पार गांव के एक व्यक्ति द्वारा अपने 3 बच्चों को नदी में फेंक दिया गया था, जिसके बाद लगातार उनकी तलाश की जा रही थी, जिनमें से 2 के शव मिल चुके हैं और एक का शव मिलना अभी बाकी है, जिसकी तलाश पूरे जोर शोर से की जा रही है। उधर बच्चों की मां और दादा दादी का रो रो कर बुरा हाल है। दूसरी ओर 3 दिन के पुलिस रिमांड पर चल रहे तिहरे हत्याकांड के आरोपित सुशील कुमार से पुलिस गहन पूछताछ कर रही है। इससे पूर्व आरोपित के 1 दिन के पुलिस रिमांड की अवधि पूरी होने के बाद उसे जेल भेज दिया गया था। फिर से पुलिस ने उसे सोमवार को 3 दिन के पुलिस रिमांड पर लिया था। करनाल से Samachar Express की रिपोर्ट।
कर दो। नमस्कार, हम मौजूद हैं करनाल में। कुछ दिन पहले एक घटना हुई थी। एक पिता ने शराब पीकर नशे में अपने 3 बच्चों को नहर में फेंक दिया था। तो आप घटना कितनी दुर्घटनाग्रस्त होगी ये तो आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं, क्योंकि एक पिता ने ही अपने बच्चों को नहर में फेंक दिया। ये बात लगभग 10-15 दिन पहले की है। अभी कुछ दिन पहले भी एक बच्चे की लाश तो मिल चुकी है। अभी आज इसी नहर में एक बच्चे की और लाश मिली है। हमारे साथ उनके कुछ परिजन हैं, उनसे हम बात करेंगे। आप बच्चे के क्या ताऊ जी लगते हैं?
ताऊ लगे।
अच्छा, क्या देखा आपने सुबह यहाँ पे?
लड़की की लाश आ रही थी पीछे, तो वो गांव वाले ने कोई गया होगा यहाँ से, तो उसने बोला भाई बच्चे की लाश जा रही है आगे।
उसने बताया आपको जाकर?
हाँ जी, हम खड़ी थे, हम रात ही गए थे जी यहाँ से।
क्या? अच्छा, तो ये पूरा मामला क्या था, कैसे क्या हुआ?
बस मर्द वीर का झगड़ा था जी, घरवाली उसकी गलत चल रही थी, गलत तो वो भी था जी, बस उस झगड़े में ही होया जी इनका आपस में।
नशे में फेंका उन्होंने अपने बच्चों को?
नशा तो छोड़ रखा था जी उसने, बस दिमाग में टेंशन बढ़ रही थी उसकी, पागल सा होने को हो रहा था।
अच्छा, कितने दिन पहले की बात है?
ये 7-8 महीने पहले शुरू हुआ था उनका झगड़ा आपस का, अब चल ही रहा था जी। बतेरा समझाया हमने।
तो अब उनके घर में क्या स्थिति है, मतलब उनके बच्चों के माँ बाप पे क्या कुछ बीत रही है, अब वो ठीक है?
ठीक ठाक तो कह रहेंगे जी अब जी, जिनके घर में तो 4-5 जी चले जा जी।
तो ये थे उस बच्चे के ताऊ जी, इन्होंने बताया कि 3 बच्चे इनके घर से जा चुके हैं, तो क्या बीतेगी ये आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। खैर हम तो इनके दुख का कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट
अभी टीम कहाँ लेके गई है?
क्या
कहाँ लेके गई आज टीम अभी उस बच्चे को?
हॉस्पिटल ले गए जी पोस्टमार्टम के लिए।
अच्छा, क्या नाम है जो बच्चा मिला है?
जानवी है, लड़की है जी।
लड़की, कितने बच्चे थे ये?
ये 3 बच्चे थे जी,
क्या क्या नाम थे तीनों के?
छोटे का देव, बड़ी का जानवी, उससे बड़े का 8 साल के था शिव।
2 लड़के एक लड़की थी।
2 लड़के एक लड़की।
तो ये बताया ये बच्चों के ताऊ जी थे, इन्होंने बताया कि 3 बच्चे थे जिनमें 2 लड़के थे, एक लड़की थी। एक लड़का बड़ा था, एक लड़का छोटा था, लड़की जो है वो बीच की थी मतलब। तो इनमें से 2 बच्चों की डेड बॉडी तो भी मिल चुकी है, एक बच्चे का अभी भी कुछ भी अता पता नहीं है कि वो कहाँ है, किस हाल में है। वीडियो जर्नलिस्ट सनी चौधरी के साथ मैं प्रीति काद्यान, नमस्कार। बोलो। इससे जो मामला भी हमने आपको दिखाया, इस मामले की जानकारी के लिए SHO sir हमारे पास है, सर से पूछेंगे। सर, पूरा मामला क्या है?
23 तारीख को 3 बच्चे एक नली पार के व्यक्ति सुशील ने नहर में फेंक दिए थे और उसके बाद एक बच्चा पहले ट्रेस हो गया था और अभी एक बच्चा आज शेखपुर सुहाने के पुल के पास से ट्रेस हुआ और उसे पोस्टमार्टम में पहुंचा दिया गया। आगामी कार्रवाई की जा रही है।
जानकारी कैसे मिली आपको आज इस बच्चे की?
किसी से फ़ोन पे सूचना प्राप्त हुई थी और फ़ोन पे सूचना प्राप्त होने के बाद पुलिस टीम पहुंची और इन्होंने निकाला इसे।
अभी तक क्या कुछ कार्रवाई चल रही है, क्योंकि एक बच्चा भी लापता है।
जी हाँ, उसकी तलाश लगातार टीमों द्वारा की जा रही है। कल भी गोताखोरों की टीम जो है काफ़ी दूर तक तलाश करती रही है और लगातार प्रयास जारी हैं। होपफुली अभी 2 बच्चे मिल गए हैं, शायद तीसरा बच्चा भी जल्दी मिल जाएगा।
ये लड़की है सर?
ये लड़की है 5 वर्षीय जानवी।
जो पहले मिले थे
जो पहले था वो शिवा नाम था लड़के का, 7 वर्षीय लड़का था।
वो लड़का था लड़की?
जी।
जो अभी एक बाकी है उसके बारे में कुछ जानकारी है आपके पास? लड़का था लड़की थी कुछ?
जी, वो लड़का है, देव नाम है उसका और 3 वर्षीय है। तलाश जारी है उसकी, जल्दी ढूंढ लिया जाएगा।
SHO sir ने हमें जानकारी दी है कि 3 बच्चे हैं जिनमें से 2 लड़के हैं, एक लड़की है और कार्रवाई चल रही है। जल्द ही तीसरे बच्चे का भी पता लग जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट सनी चौधरी के साथ मैं प्रीति काद्यान, नमस्कार।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.